नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel FM Gyan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं, कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीजें आपको सिखा सके। आज के फाइनेंशियल ज्ञान टॉपिक में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको न्यूज़ में सुनने को मिला होगा, एक ऐसे बैंक के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे जहां पर आरबीआई की रिस्ट्रिक्शंस आई हैं और यहाँ पर एक हजार विड्रॉल कैप फिक्स कर दिया गया है, चाहे वो करंट अकाउंट हो चाहे सेविंग अकाउंट हो, बट कस्टमर एक हजार से ज्यादा रुपए नहीं निकाल सकते। तो कौन सा बैंक है और क्या फ्रॉड हुआ है, इसके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी जानकारी देना चाहूंगा। हमने Instagram पे अपना नया पेज बनाया है। अगर आप क्रिप्टो मार्केट या शेयर मार्केट से रिलेटेड न्यूज़ या फिर मीम्स चाहते हैं तो हमारे Instagram पेज को जरूर फॉलो कर सकते हैं। वहां पर डेली पोस्ट होते हैं और साथ ही साथ जो भी क्वेरी होती है इंस्टा पे आप देख सकते हैं, बहुत लोगों के डीएम आते हैं तो हम वहां पर जरूर रिप्लाई करते हैं ताकि आपकी क्वेरी सॉल्व हो सके। तो इंस्टा पे हमें जरूर फॉलो कर लीजिएगा अपनी क्वेरीज के लिए भी। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं बात करना चाहूंगा, यहाँ पर आप आर्टिकल भी देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं Laxmi Co operative Bank Solapur की। इसके बारे में अगर हम बात करें तो आरबीआई ने 12 नवंबर को यहाँ पर कुछ रिस्ट्रिक्शन डाले और इस रिस्ट्रिक्शन का कारण की अगर हम बात करें तो आरबीआई पिछले कई टाइम से, काफी मंथ से ऑब्जर्व कर रही थी इस बैंक की प्रैक्टिस को और इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट को। और यहाँ पर यह माना जा रहा है कि बैंक में बहुत सारे फ्रॉड या फिर दिक्कत वाली बातें चल रही हैं और अगर हम बात करें इनके फाइनेंशियल रिजल्ट वो भी उतने ज़्यादा अच्छे नहीं चल रहे हैं और ट्रांसपेरेंसी कहीं ना कहीं लैक कर रही है, जिसकी वजह से आरबीआई को ये सारे कदम उठाने पड़े। तो यहाँ पर क्या-क्या रिस्ट्रिक्शंस लगे हैं, जो भी इसमें जिनका भी अकाउंट है उसके लिए हम बात करना चाहेंगे। तो यहाँ पर आरबीआई ने साफ-साफ कह दिया, चाहे वो सेविंग अकाउंट हो चाहे करंट अकाउंट हो, एक हजार रुपए से ज्यादा आप विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। नवंबर ट्वेल्व को ये चीज इशू हुई है और लगभग ये सिक्स मंथ के लिए यहाँ पर विड्रॉल कैप फिक्स किया गया। तो अगले छह महीने तक आप एक हजार रुपए से ज्यादा नहीं निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ बैंक के लिए भी कुछ गाइडलाइन आई है। बैंक के लिए यहाँ पर यह बोला गया है कि कोई भी नए लोन नहीं ग्रांट कर सकते हैं, ना ही नए, अगर हम बात करें लोन को, जो भी पुराने लोन चल रहे हों उसमें भी ये यहाँ पर अगर हम बात करें नया लोन सैंक्शन भी नहीं कर सकते और ना ही उन पुराने लोन को रिवाइज कर सकते हैं यहाँ पर। और साथ ही साथ ना ही कोई यहाँ पर लाइबिलिटी का कुछ इशू कर सकते हैं, ना ही यहाँ पर एसेट पे वर्क कर सकते हैं कि आपने कुछ एसेट खरीदने की कोशिश करें। तो जितने भी ओरिजिनली अगर हम बात करें जो भी बैंकिंग के लिए चाहे एडवांस देने की बात हो वो भी नहीं कर सकते हैं। यानी कि बैंकिंग के लगभग सारी चीजों को बैंक की तरफ से एक तरह से रोकने की प्रतिबंध लगाई गई है, क्योंकि बैंक में जो फाइनेंशियल रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। बट बैंक जो है अभी भी अपना अकाउंट चला सकते हैं, जो भी नया कस्टमर अगर अकाउंट खुलवाना चाहते हैं। हालांकि इसके बाद मुझे नहीं लगता है कुछ टाइम तक कोई भी नया अकाउंट खुलवाना चाहेगा, जो खुलवाना चाहते हैं खुलवा सकते हैं, सिंपल प्रैक्टिस चलेगी। और ये सारे जो भी अगर हम बात करें रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं वो सारे बैंकिंग एक्ट के थ्रू लगाए गए हैं और इन रिस्ट्रिक्शन को धीरे धीरे विड्रॉ किया जाएगा, हटाया जाएगा। बट उसके लिए बैंक का जो रिजल्ट है वो इंप्रूव करना चाहिए, बैंक की जो कंडीशन है वो इंप्रूव करना चाहिए, उसके बाद ही ये सारी चीजें हटेंगी। उसके पहले यहाँ पर कुछ भी नहीं हटने देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं इस बैंक के लिए काफी बड़ा झटका और साथ ही साथ जो भी इन बैंक में जिनका भी अकाउंट रहा है उनके लिए भी बहुत बड़ा झटका है। तो इसीलिए मैं हमेशा किसी भी बैंक के शेयर में अगर आपको बोलता हूँ तो अगर आप पैसा भी लगाएं तो उन बैंक के शेयर में लगाएं जहां पर आप उस बैंक पे भरोसा कर सकें। कंपनी अगर हम बात करें बैंक का बहुत बड़ा नाम हो, बहुत टाइम से हो, एक अच्छे खासे बैंक में पैसा लगाना चाहिए, क्योंकि बैंक में कभी भी कुछ भी हो सकता है। और इसीलिए मैं यहाँ पर येस बैंक से रिलेटेड भी ऐसे फ्रॉड का मैं उम्मीद नहीं कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं अपने यूजर्स को अवेयर करता रहता हूँ कि क्यों मैं यहाँ पर कहता हूँ कि एकदम लॉन्ग टर्म अगर पाँच से दस साल का कोई टारगेट लेके चल रहा है तो वो चीज़ कभी भी प्रैक्टिकली फिजिबल या पॉसिबल नहीं, क्योंकि ऐसी छोटी मोटी दिक्कतें कभी भी आ सकती हैं जिसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं होता है। तो इस बैंक की कहानी जो हमने बताई उस पर आपकी क्या राय है? इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है या आप किसी शेयर या किसी भी टॉपिक पे चाहते हैं हम वीडियो कवर करें तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.